Hello friends, unique knowledge city में आप सभी का स्वागत है। और आज हम देखने वाले हैं वर्नियर कैलिपर से टोटली मेजरमेंट कैसे किया जाए, कैसे मेन स्केल रीडिंग देखा जाए, कैसे वर्नियर स्केल रीडिंग देखा जाए, कैसे टोटल रीडिंग फाइंड करें और वर्नियर कैलिपर का यूज कैसे करें। ठीक है, तो वो आज हम पढ़ने वाले हैं। दूसरी चीज़ कि कैसे वर्नियर कैलिपर में कौन-कौन सी एरर्स आ सकती हैं और उस एरर को रिमूव कैसे किया जाए, ये हम दो चीज़ आज देखने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं without wasting time. Vernier caliper errors. First error है पॉजिटिव एरर, दूसरी एरर है नेगेटिव एरर, तीसरी एरर है zero error. Positive error, negative error and zero error. So अभी हम देखेंगे कि पॉजिटिव एरर कैसे हम बोल सकते हैं, नेगेटिव कैसे बोल सकते हैं एंड Zero Error कैसे बोल सकते हैं। So in case of positive error, suppose ये वर्नियर कैलिपर है और उसमें दो स्केल आती है। फर्स्ट है मेन स्केल जो कि ऊपर की साइड पे रहती है, दूसरी है वर्नियर स्केल जो कि नीचे की साइड पे यहाँ पे दिखाई गई है। सो ये पूरी स्केल है मेन स्केल, ये पूरी स्केल है vernier scale. Okay, now observe carefully properly. Okay, यहाँ पे आपको दो जीरो दिखाई दे रहे हैं, एक जो है वो मेन स्केल का जीरो है, एक जो है वो वर्नियर स्केल का जीरो है। आपको ऑब्जर्व करना है कि मेन स्केल का जीरो है उससे कि कौन सी साइड पे वर्नियर स्केल का जीरो है। तो यहाँ पे मेन स्केल के जीरो के राइट हैंड साइड पे थोड़ा सा आगे, राइट हैंड साइड पे ये लाइन के थोड़ा सा आगे जीरो लाई करता है वर्नियर स्केल का। ठीक है, तो जब भी मेन स्केल के जीरो के आगे वर्नियर स्केल का जीरो हो, ठीक है, ऐसी कंडीशन में क्या होगा, पॉजिटिव एरर जनरेट होगी। मीन्स जितना भी आपका आंसर आएगा उससे थोड़ा ज़्यादा आंसर वर्नियर कैलिपर इंडिकेट करेगा। ठीक है, तो आप उसको बोल सकते हो positive error. So positive error किसको कहेंगे, जब मेन स्केल के जीरो के आगे वर्नियर कैलिपर का जीरो आए, ठीक है, तो उसको कहेंगे पॉजिटिव एरर। नेक्स्ट, अभी यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे हम देख लेते हैं। सपोज 6.38 mm है वो आंसर आ रहा है जब ये पॉजिटिव एरर से हम मेजर करते हैं तो, ठीक है। सो एग्जाम्पल कि ये वर्नियर कैलिपर पे 0.02 mm का पॉजिटिव एरर है, ये वर्नियर कैलिपर पे 0.02 mm का पॉजिटिव एरर है। सो हमको क्या करना पड़ेगा, 6.38 में से 0.02 है वो सबट्रैक्ट कर देने पड़ेंगे, तो जो आंसर बचेगा वो कितना बचेगा, 6.36 mm। सो ये हो गया अपना आंसर 6.36 mm।
Vernier caliper कितना इंडिकेट कर रहा था? 6.38, लेकिन 0.02 mm की एरर थी, तो वो एरर हमने पॉजिटिव एरर थी इसीलिए सब्ट्रैक्ट कर दी, तो आंसर बन गया 6.36 mm। तो ये जो है वो करेक्ट आंसर है। मीन्स हमने देख लिया कि एरर पहले तो कैसे बनी, तो ये दोनों ज़ीरो मैच नहीं हो रहे थे। वर्नियर कैलिपर में वर्नियर स्केल का जो एरो था मीन्स ज़ीरो था, वो राइट हैंड साइड पे था मेन स्केल के ज़ीरो से, तो ये बन गई थी पॉजिटिव एरर, इसीलिए उसको सब्ट्रैक्ट कर दिया और हमको फाइनल आंसर मिल गया जो कि करेक्ट हो गया। ठीक है, अभी हम नेक्स्ट देखते हैं नेगेटिव एरर के लिए। So negative error, okay, vernier caliper यहाँ पे है, again main scale and vernier scale. Now you need to observe zero, zero zero कहाँ पे लाई कर रहा है, तो इन this case जो मेन स्केल का ज़ीरो है वो वर्नियर स्केल के ज़ीरो के पीछे की साइड पे है। मीन्स हम बोल सकते हैं कि वर्नियर स्केल का जो भी ज़ीरो है वो मेन स्केल के ज़ीरो से थोड़ा आगे है। क्या है? वर्नियर स्केल का ज़ीरो है वो मेन स्केल के ज़ीरो से थोड़ा आगे है, दोनों एक लाइन पे नहीं है। वर्नियर स्केल का ज़ीरो है वो मेन स्केल के ज़ीरो से पहले आ जाता है, तो यहाँ पे क्या होगा? नेगेटिव एरर जनरेट होगी। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा? नेगेटिव एरर जनरेट होगी। सो, इसका भी एक एग्जांपल देख लेते हैं कि सपोज आंसर आता है 6.38 mm, ओके, एंड नेगेटिव एरर कितनी है यहाँ पे, तो 0.02 mm की नेगेटिव एरर है। तो अगर नेगेटिव एरर है तो वो हमको ऐड करनी पड़ेगी। तो 6.38 जो कि आंसर था हमारा, ठीक है, एंड 0.02 mm की एरर थी, तो जो फाइनल आंसर बनेगा वो कितना बनेगा, 6.40 mm। ये अपना फाइनल आंसर है। ओके, सो यहाँ पे हमारा जो रीडिंग था वर्नियर कैलिपर का वो 6.38 mm है फॉर एग्जांपल, और जो एरर है वो 0.02 mm की नेगेटिव एरर है। कौन सी है? Negative error. So negative error है तो हमको जो भी आंसर मिले उसमें एडिशन करना पड़ता है। तो ये जो आंसर था, ठीक है, 6.38 mm का, ओके, उसमें हमने 0.02 mm की एरर है उसको ऐड कर दिया, अपना आंसर बन गया 6.40 mm। ये जो है वो आंसर है। सो इसमें एरर रिकरेक्ट हो गई। ठीक है, अगर आपका पॉजिटिव एरर हो और आप मेजरमेंट लेते हो तो उसको सब्ट्रैक्ट करो, अगर नेगेटिव एरर हो एंड मेजरमेंट लेते हो तो उसको ऐड कर दो फाइनल रीडिंग में, तो आपका एरर करेक्शन भी हो जाएगा। नेक्स्ट कि जीरो एरर, जीरो एरर किसको कहेंगे? मीन्स एरर नहीं है। तो यहाँ पे आप केयरफुली ऑब्जर्व करो कि दोनों जीरो है, मेन स्केल का जीरो एंड वर्नियर स्केल का जीरो, दोनों जीरो एक ही जगह पे एक ही लाइन पे मैच कर रहे हैं, प्रॉपरली स्ट्रेट लाइन पे मैच कर रहे हैं। आप ऑब्जर्व कर लो यहाँ पे कि मेन स्केल का जीरो है, ये वर्नियर स्केल का जीरो है, दोनों जीरो एक लाइन पे है, मीन्स जीरो एरर, यहाँ पे कोई भी एरर बची नहीं है। ठीक है, तो जीरो एरर बोलेंगे। तो यहाँ पे जो भी आपका आंसर मिलेगा that is your final answer. यहाँ पे कुछ भी एडिशन या फिर कुछ भी सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है। तो ये हमने देख लिया कि कौन कौन सी एरर है वर्नियर कैलिपर में आती है और उसको रिकरेक्ट कैसे करते हैं।
अभी हम देखेंगे अच्छे से कि कैसे वर्नियर कैलिपर को पढ़ा जा सकता है। ओके, सो यहाँ पे टॉपिक है how to read vernier caliper. सबसे पहली चीज कि यहाँ पे वर्नियर कैलिपर का main scale and vernier scale दिखाया गया है। ओके, मेन स्केल है ऊपर की साइड पे, वर्नियर स्केल है नीचे की साइड पे। अब यहाँ पे आप ध्यान रखना कैसे हम देखेंगे, तो सबसे पहले हमको मेन स्केल रीडिंग देखना है। क्या देखना है? मेन स्केल रीडिंग, मीन्स ये है मेन स्केल। ओके, इसके ऊपर हमको देखना पड़ेगा कि मेन स्केल रीडिंग कैसे पढ़े। तो हमको देखना है कि कहाँ पे वर्नियर स्केल का जीरो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो वर्नियर स्केल का जीरो हो रहा है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये वाली लाइन से। तो हमको ठीक ऊपर देख लेना है कि ऊपर मेन स्केल पे कौन कौन सी जो भी डिवीजन है वो बने हुए हैं। तो पाँच के बाद आएगा ये छः नंबर का और ये आएगा सात नंबर का, ठीक है। पाँच के बाद आएगा ये छः नंबर का डिवीजन और ये रहेगा सात नंबर का डिवीजन। तो वर्नियर स्केल का जीरो है वो छः एंड सात के बीच में से स्टार्ट हो रहा है मेन स्केल पे, ठीक है। वर्नियर स्केल का जीरो है वो छः एंड सात नंबर के बीच में से स्टार्ट हो रहा है। मीन्स छः एंड सात नंबर में से मिनिमम जो वैल्यू है वो कौन सी है, छः नंबर। तो आपका मेन स्केल रीडिंग बन गया है कौन सा, छः नंबर का, ठीक है। सो आपका मेन स्केल रीडिंग बन गया है छः नंबर का। Okay, main scale vernier scale, main scale reading is six M M. अभी सेकेंड चीज हम देखेंगे vernier scale reading. Okay, so यहाँ पे वर्नियर स्केल पे हमको ये चेक करना है, मेन स्केल का एक बार छः एम एम मिल गया हमको, क्योंकि जो भी जीरो था वर्नियर स्केल का वो स्टार्ट करता है सिक्स एंड सेवन के बीच में। ओके, now observe करना है सेकेंड रीडिंग वर्नियर स्केल। तो आपको यहाँ पे एक रेड मार्क दिखाई दे रहा होगा करंटली, ठीक है। यहाँ पे एक रेड मार्क दिया हुआ है ये वाला सेकेंड। तो यहाँ पे क्या है कि आपको एक स्ट्रेट लाइन डिवीजन मैच होता नजर आएगा, जो कि main scale and vernier scale दोनों में मैच हो रहा है सेम डिवीजन, ठीक है। सो ये कौन सा नंबर है, 19 नंबर। कैसे आया, तो यहाँ से गिनते जाओ कि वर्नियर स्केल पे, वर्नियर स्केल पे कौन सा जो डिवीजन है वो परफेक्टली मैच होता है मेन स्केल पे। तो 20 के ठीक पहला वाला मीन्स 19 नंबर का जो भी डिवीजन है वो परफेक्टली मैच होता है मेन स्केल से। आप यहाँ पे सर्कल में देख सकते हो कि ये वाली लाइन है जो कि परफेक्टली मैच हो रही है, ओके, मेन स्केल से। सो कौन सा नंबर है, 19 नंबर का डिवीजन है वो परफेक्टली मेन स्केल पे मैच हो रहा है। तो जो वर्नियर स्केल रीडिंग बना आपका वी एस आर, वो क्या बनेगा कि 19 जो भी नंबर है वो मैच हो रहा है, वो multiply with least count of vernier caliper. और ये जो वर्नियर कैलिपर है उसका हमने एजम्पशन ले लेते हैं कि ये जो वर्नियर कैलिपर है पर्टिकुलरली उसकी लीस्ट काउंट है 0.02 एम एम। ओके, सो ये उसका बन गया vernier scale reading. Okay, 19 number. And finally total reading क्या आएगा? So main scale reading plus vernier scale reading, ये दोनों का एडिशन करेंगे तो हमको टोटल रीडिंग मिल जाएगा। सो टोटल रीडिंग छः M M main scale reading and point thirty eight vernier scale reading, जो कि कहाँ से मिल रहा है, 19 डिवीजन मैच कर रहा है एंड पॉइंट जीरो टू है वो लिस्ट काउंट है। सो फाइनल आंसर बनेगा वो six point thirty eight M M. ये है टोटल रीडिंग। सो, uh, कोई भी पूछेगा आंसर क्या है, क्या आया फाइनली, सो टोटल रीडिंग में जितना भी वैल्यू है वो आंसर है वर्नियर कैलिपर का रीडिंग का। ठीक है, तो ये आपका आंसर बन गया है वर्नियर कैलिपर का रीडिंग। ओके, सो ऐसे मेजर कर सकते हैं। सो एक बार रिकॉल कर लें कि मेन स्केल रीडिंग कैसे देखना है। तो जहां से जीरो वर्नियर कैलिपर का स्टार्ट होता है वर्नियर स्केल का, उसके ऊपर कौन कौन से डिवीजन है, मीन्स जीरो कौन दो डिवीजन के बीच में से स्टार्ट हो रहा है वो देख लेना है, और वो दोनों में से जो भी मिनिमम वैल्यू है उसको हमको पकड़ लेना है। मीन्स यहाँ पे मिनिमम वैल्यू छः थी तो मेन स्केल रीडिंग बन गया। अभी देखना है कि वर्नियर स्केल पे कौन सा डिवीजन है वो परफेक्टली मैच होता है मेन स्केल पे। तो यहाँ पे 19 नंबर का डिवीजन है वो परफेक्टली मैच होता है मेन स्केल पे, तो वो हमने नंबर ले लिया 19 और उसको लिस्ट काउंट के साथ मल्टीप्लाई कर दिया 0.02 के साथ। ठीक है, सो वर्नियर स्केल रीडिंग भी बन गया अपना। ओके, अभी total reading, total reading means क्या, main scale reading plus vernier scale reading, main scale reading plus vernier scale reading means ये दोनों का एडिशन कर दिया तो हमारा फाइनल आंसर बन गया 6.38 mm। सो हमने आज के लिए देख लिया कि कौन-कौन से एरर है और कैसे हम मेजर कर सकते हैं एरर को और कैसे रिजॉल्व भी कर सकते हैं एंड कैसे वर्नियर कैलिपर को हम पढ़ सकते हैं। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you very much guys, thank you all of you for watching and easily understanding everything. Okay, please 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 like, share, subscribe our channel, hit the bell icon if you get more updated videos, and keep learning, keep going on. All the best for your bright future. Take care. God bless you.